हेलो, मैं आज आपको बताने वाला हूं स्टडी कैसे करना है इसके बारे में। मैं हरदम ये बोलता हूं कि पढ़ाई करने के समय आपका पूरा फोकस जो है वो पूरा कंप्लीटली पढ़ाई के ऊपर होना चाहिए। और यदि फोकस पढ़ाई के ऊपर होना है तो फिर बाकी जो डिस्ट्रैक्ट करने वाली चीजें जो बाहर से आती है तो वो नहीं आना चाहिए। इसलिए यदि आपका कोई टारगेट है कि भाई मुझे मुझे इंजीनियरिंग की देना है, जे ई ई या कोई मतलब कॉमन एंट्रेंस देना है या नीट देने का है, जो भी आपको एग्जाम देने की एक साल के बाद में, यदि आपका बाकी जो डिस्ट्रैक्शन है, मोबाइल है, व्हाट्सएप है, इंटरनेट है, टीवी है, ये सब अंदर जाने वाली जो चीजें हैं वो यदि आप कम कर देते हैं तो फिर आपके विचार कम हो जाएंगे। जैसे मित्रों के साथ में गपशप लगाने का है, मतलब काफी सारी पढ़ाई छोड़ के बाकी सारी जो भी बातें हैं वो यदि बातें आप कट कर डालते हो तो आपका पढ़ाई के ऊपर ज्यादा ख्याल रहेगा, नंबर एक। नंबर दो, यदि बाकी विचार नहीं आना चाहिए तो पढ़ाई के समय यदि आप पेन और नोटबुक लेके बैठते हैं और जो भी कोई काम दिमाग में आता है, या फलाने आदमी को फोन करने का है, या अमका अमका एक काम करने का है, तो कोई विचार आता है काम करने का जिसके ऊपर एक्शन लेना जरूरी है, वो नोट डाउन कर लेने का, ताकि उसमें वहां डिस्ट्रैक्शन होगा नहीं। नंबर तीन, फोन बंद करके बैठ जाने का पढ़ाई। यदि फोन आपके पास मोबाइल है तो फोन बंद करो और फिर पढ़ाई चालू करो। नंबर चार, जो भी चीज आप पढ़ रहे हैं तो उसका आप मतलब किस तरह से पढ़ रहे हो वो चीज को। जैसा भी ऐसा मतलब रिसर्च ऐसा बताता है कि आप जो भी चीज पढ़ रहे हैं ना, तो चौबीस घंटे के अंदर आप जो भी पढ़ रहे हैं उसका करीब करीब सिक्सटी टू सेवेंटी परसेंट आप भूल जाने वाले चौबीस घंटे के अंदर, और एक हफ्ते के बाद में आप नाइन्टी परसेंट भूल जाओगे। इसका मतलब आपने जो भी पढ़ा हुआ है वो आप भूलने वाले हो। तो इसका यही अर्थ होता है कि आपने पढ़ने के बाद में चौबीस घंटे के अंदर उसका रिवीजन करना बहुत जरूरी है। मतलब पढ़ाई करना और चौबीस घंटे के अंदर उसका रिवीजन करना। फिर और एक तरफ और एक मतलब पढ़ाई का तरीका होता है कि पढ़ो, किताब बंद करो, याद करो, याद करने के बाद में जो भी याद नहीं आ रहा है फिर किताब खोलो, फिर पढ़ो, फिर बंद करो, फिर याद करो जो पढ़ा है। ऐसा जब तक पूरा याद नहीं रहता है जो पढ़ा हुआ है तब तक वो पढ़ाई करते जाना है और वो पूरा करने का है, मतलब उससे भी अच्छा ख्याल रहता है। फिर पढ़ाई सुबह हम जब करते हैं मॉर्निंग में सुबह, तो सुबह अच्छी पढ़ाई होती है क्योंकि सवेरे जो काफी सारी जो बातें वातावरण से अंदर आती है मतलब पूरे दिन भर में वो आएंगी नहीं। सुबह mind फ्रेश रहता है, सुबह पढ़ाई करेंगे तो अच्छा ख्याल में रहता है। फिर दूसरा यह है कि आपकी नींद अच्छी हुई कि नहीं। आप यदि अच्छा सोते हैं, मतलब बच्चों को सात घंटे कम से कम एवरेज सात घंटे आठ घंटे जो टाइम है, यदि टाइम सात घंटे आठ घंटे यदि बच्चा सोता है तो दूसरे दिन अच्छी पढ़ाई हो जाएगी।
फिर और एक बात है कि भाई जब आप पढ़ते हो तब आप एक साथ चार घंटे ना पढ़ते हुए या तीन घंटे ना पढ़ते हुए उसको तोड़ो। जैसे चालीस मिनट पचास मिनट का एक एक सेशन आप कर रहे हो और फिर पांच मिनट का ब्रेक लेना, वो पांच मिनट में जो भी अपना काम होगा वो काम कर लेना, या कोई म्यूजिक सुन लेना, या एक आधी टीवी की न्यूज है वो देख लेना, या किससे बात करना हो तो बात करना, सब पांच मिनट का ब्रेक देने का है। और ब्रेक देने के बाद में फिर पढ़ाई करना चालू करने का है। पढ़ाई करने के समय खिड़की के पास में नहीं बैठने का है, क्योंकि बाहर यदि आप देखते हो तो बाहर से डिस्ट्रैक्शन काफी हो जाता है। ऐसी जगह पढ़ाई के लिए नहीं बैठना है कि जहां घर में लोगों का बहुत आना जाना है, कि इधर से उधर लोग आ रहे हैं, उधर से इधर जा रहे हैं, मतलब सेक्लूडेड प्लेस, आइसोलेटेड प्लेस इधर रही कि जहां डिस्टर्बेंस कम है आपको, तो वहां जाके आप पढ़ाई करते हैं तो बहुत अच्छी पढ़ाई ख्याल में रहेगी। तो इस तरह के काफी सारे नुस्खे मैंने आपको बताया कि जो आप यदि करते हैं तो पढ़ाई काफी अच्छी हो जाएंगी और अच्छा ध्यान में भी रहेगा। इसके पहले मैंने बताया हुआ है कि आप रोज यदि सम्मोहन करते हो, हिप्नोसिस, और डेली सवेरे सात आठ मिनट, शाम को सात आठ मिनट यदि आप सम्मोहन करते हो और हिप्नोसिस के माध्यम से ब्रेन रिलैक्स करते हो तो बहुत अच्छी पढ़ाई होती है और कंसंट्रेशन पढ़ाई में अच्छा होता है। तो रोज सुबह सुबह पांच सात मिनट का, शाम को पांच सात मिनट का सम्मोहन करना, मेडिटेशन करना या ध्यान धारणा करना या रिलैक्सेशन करना, कोई भी चीज आपको जो अच्छी लगती है वो। और फिर सम्मोहन यदि आप कर रहे हैं तो सम्मोहन की अवस्था में विजुअलाइजेशन करना कि भाई मेरी एग्जाम तक मेरा कैसा रहेगा, मुझे करना क्या है, एग्जाम तक क्या होने वाला है, एग्जाम में कितने मार्क मिले, मतलब पूरा विजुअलाइज कि आपको करना क्या है। समझो एखादा विद्यार्थी बारहवीं क्लास में है, उसको नीट देने की है, है ना, नेशनल एग्जाम देने की उसको मेडिकल एंट्रेंस के लिए, तो उसने ये देखना है कि भाई मुझे मेडिकल में एडमिशन मिल चुकी है, मैंने एग्जाम में अच्छा परफॉर्म किया हुआ है और मेडिकल में मुझे एडमिशन मिल चुकी है, ऐसा यदि वो विजुअलाइज करता है, मतलब it is done deal, वो हो चुका है, इस तरह का विजुअलाइजेशन वो करता है सम्मोहन की अवस्था में, तो मुझे पक्का विश्वास है कि वो सफल पूरा होगा ही होगा। इस तरह के काफी सारे जो मेरे बच्चों के बारे में वीडियोस है, पढ़ाई के बारे में है, वो आप देखते रहेंगे। आपको यदि चैनल अच्छा लगता है तो आप ये चैनल को लाइक करो, सब्सक्राइब करो, शेयर करो। Thank you very much.